हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Weekend Channel में। और आज हम लोग बीएड के बारे में बात करेंगे, उसके कोर्स के बारे में। और बीएड के कोर्स में आज हम लोग चर्चा करेंगे भारतीय इतिहास की। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जीएस में इसी पार्ट से आते हैं। अब जो History है वो तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। Indian history divided into three parts. पहला कौन सा है? एंशिएंट History, दूसरा है मेडिवल History और तीसरा है मॉडर्न History. अब जो एंशिएंट History है इसका कार्यकाल जो है ये करीब 1206 एडी तक माना जाता है। तो 1206 एडी के पहले की जितनी भी घटनाएं हैं वो प्राचीन भारत की मानी जाती हैं, यानी कि एंशिएंट History. इसके बाद ये जो 1206 से लेकर के 1707 एडी तक की जितनी भी घटनाएं हैं ये किसकी मानी जाती हैं? मेडिवल इंडिया, यानी कि मध्यकालीन भारत की। और 1707 एडी से लेकर के जितनी भी घटनाएं हैं आज तक की वो किसमें मानी जाती हैं? वो है मॉडर्न इंडिया। इन भारत की बात करेंगे तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इंडस वैली सिविलाइजेशन की। अब इसका नाम हम लोग इंडस वैली सिविलाइजेशन क्यों करते हैं? क्योंकि इंडस वैली सिविलाइजेशन जो है वो इंडस नदी और उसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं उनके किनारे ही बसा हुआ था, उसी के इर्द गिर्द जो है इनकी सारी सिटीज़ बसी हुई थी। अब इंडस वैली सिविलाइजेशन को खोजा किसने था? तो इसमें दो लोगों की जो टीम थी उन्होंने खोजा था। और इस टीम को किसने अपॉइंट किया था? वो था जॉन मार्शल थे। और इन्होंने दो लोगों की टीम गठित की थी, उसमें दयाराम साहनी थे, दयाराम साहनी और राखाल दास मुखर्जी। तो आपने देखा कि दो लोगों ने इसकी खोज की। तो ये जो डी आर साहनी और राखाल दास बनर्जी, ये दो लोग जो हैं इन्होंने सबसे पहले मोहनजोदड़ो और हड़प्पा की खोज की थी। हड़प्पा की खोज किसने की थी? हड़प्पा जो है उसको खोज किया था आपके साहनी साहब ने। और मोहनजोदड़ो की जो खोज थी वो 1922 में हुई थी और इसकी जो है वो हड़प्पा की वो 1921 में।
इसकी खोज की थी राखाल दास बनर्जी ने। तो चूँकि हड़प्पा जो है वो पहले खोजा गया था, इसलिए सिंधु घाटी सभ्यता को कभी-कभी हम लोग नाम क्या दे देते हैं, हड़प्पन सिविलाइजेशन की भी या हड़प्पा सभ्यता की भी। अब इसके बाद बात करते हैं हम लोग इसके एक्सटेंट के बारे में। एक्सटेंट मीन्स कहाँ से कहाँ तक इसका फैलाव था। तो इसका जो सबसे ऊपर वाला इलाका यानी कि नदर्न मोस्ट जो एक्सटेंट था वो है मांडा। मांडा जो है कहाँ पे है? यह है जम्मू एंड कश्मीर में, श्रीनगर के आसपास। सदर्न मोस्ट इसका जो वो इलाका है वो है दैमाबाद। दैमाबाद कहाँ पे है? दैमाबाद जो है आपका महाराष्ट्र के पास है। महाराष्ट्र के पास दैमाबाद, ये इसका सदर्न मोस्ट एक्सटेंट है। और तीसरा जो आपका जाता है eastern most extent. Eastern most extent जो है इसका वो है आलमगीरपुर। आलमगीरपुर ये है मेरठ ज़िले में आज के। और ये जो वेस्टर्न मोस्ट इलाका है ये है सुरकोटदा। ये आधुनिक जो हैदराबाद प्रोविंस है पाकिस्तान का, जो कि अफ़गानिस्तान से ठीक सटे हुए है, वहाँ पे पाया जाता है। तो ये इसका जो एक्सटेंट है, ये इसके बारे में हम लोगों ने बात कर ली। अब जो है मेन जो इसकी जो सिटीज़ कौन-कौन सी थी उनके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले, सबसे बड़ी जो इसकी सिटी थी वो थी मोहनजोदड़ो। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस सिटीज़ से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन भी आते हैं। इस सिटी में जो बड़ी-बड़ी चीज़ें पाई गई थी उनमें सबसे जो मेन था वो है ग्रेट बाथ। ये बहुत बड़ा मतलब क्वेश्चन है और जो आता है, और वो अधिकतर एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन जो है ये पूछा जाता है कि ग्रेट बाथ कहाँ पे था। तो ये हम लोग कहेंगे जब पूछा जाएगा ग्रेट बाथ तो कहाँ पे था, मोहनजोदड़ो में था। इसके बाद दूसरी जो चीज़ आती है वो है हड़प्पा। हड़प्पा जो है ये दूसरा सबसे बड़ा नगर हुआ करता था। तीसरा जो है वो लोथल था। लोथल इम्पॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि ये एकमात्र जो है पोर्ट सिटी थी, मतलब जो तटीय स्थल जो था, एक ही तटीय नगर था पूरे इंडस वैली सिविलाइजेशन में, और वो था लोथल। तो लोथल से एक महाद्वीप से दूसरे महाद्वीप तक का व्यापार हुआ करता था। उसके बाद जो कई और इम्पॉर्टेंट सिटीज़ थी जैसे सुरकोटदा, सुरकोटदा की बात हम लोगों ने की थी, एक तो सबसे वो था, और यहाँ से घोड़े के निशान प्राप्त हुए हैं, तो ये सुरकोटदा इसलिए इम्पोर्टेंट है। उसके बाद एक कालीबंगान है। कालीबंगान से खेत, खेती जो है उसके काफ़ी आसार प्रकट हुए हैं।
अब इसके बाद हम लोग बात करते हैं कि जनरली जो ये हड़प्पन सिविलाइजेशन है ये एक नगरीय नगरीय सभ्यता थी, मतलब अर्बन सिविलाइजेशन थी। अर्बन सिविलाइजेशन क्यों? क्योंकि यहाँ की अधिकांश जो पॉपुलेशन है वो नगरों में रहती थी। इसके अलावा जो है इसका जो विस्तार था, मतलब ये ढाई सौ, ढाई हज़ार से लेकर के पंद्रह सौ या एक हज़ार बीसी तक रही। उसके बाद इसका विनाश हो गया। विनाश जो है इसका किन कारणों के वजह से हुआ? कई लोग बोलते हैं कि बाढ़ आई, दूसरा आर्यंस की वजह से, आर्यों के जो लगातार आक्रमण हुए तो इसकी वजह से इसका विनाश हो गया। अब जो है हड़प्पन सिविलाइजेशन में एक और चीज़ जो है वो इम्पोर्टेंट है कि किसकी पूजा सबसे ज़्यादा होती थी, तो मातृ मदर मातृ देवी या मदर गॉडेस की। इसको हम लोग शक्ति भी बोलते थे, शक्ति। और दूसरे नंबर पे जब शिव हैं, शिव भगवान की भी पूजा वो बहुत ज़्यादा करते थे। ये जो है टोटल कौन कौन से भगवान थे इनकी पूजा होती थी, ये चीज़ एक इम्पोर्टेंट है। और यहाँ पे अभी तक कोई भी लिखाई और पढ़ाई की जो स्क्रिप्ट है उसकी पहचान जो है वो अभी तक नहीं हो पाई है, तो ये भी एक बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है। और इंडस वैली सिविलाइजेशन की जो खास बात थी वो थी उसकी पॉटरी। इसी से हम लोग इसको और सभ्यताओं से अलग पाते हैं। कालीबंगान में हम लोग को जुते हुए खेत की, प्लाउड फील्ड्स की, यानी कि जुते हुए खेत जो हैं उनके निशान जो हैं वो कालीबंगान में मिले हैं। अब इसके अलावा ये आपको जानना ज़रूरी है कि हड़प्पा जो है ये किसके किनारे था? रावी नदी के किनारे था। फिर जो आज की डेट में ये आपका मोहनजोदड़ो है, ये जो है ये सिंधु नदी के ना किनारे था।
तो ये जो चीज़ें हैं ये इम्पोर्टेंट बातें हो गई आपकी हड़प्पा सभ्यता या इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में। ये इम्पोर्टेंट है और इसको आप लोग ज़रूर याद रखिएगा। एक क्वेश्चन जो कि ये भी बहुत ज़्यादा आ सकता है कि हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन सा था? तो हड़प्पा सभ्यता का लार्जेस्ट सिटी जो थी वो दैमाबाद था। और अब जो है जो खोजें हुई हैं उसके बाद जो है हो गया है धौला वीरा, ये जो है यहाँ अरे largest city of Harappan civilization हो गई है। ये जो है 1000 बीसी पे आपकी जो हड़प्पन सिविलाइजेशन है ये ख़त्म हो जाता है। ये जैसा कि आपको मैंने बताया था कि कैसे ख़त्म हुआ था, बाढ़ की वजह से ख़त्म हुआ था, फ्लड्स की वजह से ख़त्म हुआ था, और दूसरा किसकी वजह से ख़त्म हुआ था, ये आर्यंस के बार बार आक्रमण की वजह से ख़त्म हुआ था। अब इसके बाद चलिए हम लोग बात कर लेते हैं वैदिक पीरियड की। वैदिक पीरियड में या इसको आर्यन पीरियड भी बोला जाता है। आर्यन मतलब श्रेष्ठ पुरुष, आर्य का मतलब होता है जो श्रेष्ठ होते हैं, श्रेष्ठ पुरुष। तो ये जो है ये आर्यन डायनेस्टी, आर्यन जो पीरियड है ये श्रेष्ठ पुरुष के लिए बोलते हैं, सुपीरियर रेस। ये जो सभ्यता थी ये एक विलेज सिविलाइजेशन था। अब आप खुद सोचिए कि ये बाद में शुरू हुई, लेकिन ये एक विलेज सभ्यता थी। इसमें जो इम्पोर्टेंट क्या है कि चार वेद हुआ करते थे। तो चार वेद कौन-कौन से हुआ करते थे? एक ऋग्वेद हुआ। ऋग्वेद में जनरली क्या था कि भगवान की स्तुति के बारे में बात होती थी। फिर होता था सामवेद, इसमें म्यूज़िक और जो हाइम्स हुआ करती थी, रिलीजियस हाइम्स, उनके बारे में बात होती है। और इसके बाद जो है वो है अथर्ववेद। अथर्ववेद में जो किस तरीके से हम लोग यज्ञ करते हैं ये सब जो है इसका विधि जो है वो बताया गया है। और यजुर्वेद जो है इसमें बताया गया है कि क्या-क्या सेक्रीफाइस है, मतलब किस किस चीज़ की जो है वो बलि देनी चाहिए। तो ये जो हो गया टोटल आपको वेद के बारे में जानकारी मिल गई कि क्या-क्या जो होते हैं इसमें कंपोनेंट्स होते हैं वेदों के। अब उपनिषद क्या होते थे? उपनिषद जो है ये रिलीजियस स्क्रिप्चर्स पे एक फिलॉसफी को रिप्रेजेंट करते थे। तो कोई भी रिलीजियस स्क्रिप्चर जो हुआ उसकी फिलॉसफी क्या हुआ करती थी ये उपनिषद बताते थे। इसके बाद जो है आ जाइए अब जो है मुंडोक उपनिषद की हम लोग बात क्यों कर रहे थे, तो मुंडोक उपनिषद की बात इसलिए कर रहे थे कि जो है सत्यमेव जयते, जो आज कहा जाता है सत्यमेव जयते, इसकी जो उत्पत्ति है ये मुंडोक उपनिषद से ही हुई थी। तो ये है हमारे थोड़ी सी जो जानकारी थी आपको वैदिक काल में, इसको इतना ही वैदिक काल में आप जान सकते हैं।
दोस्तों, प्राचीन भारत को हम लोग दो पार्ट में कवर करेंगे। इसका अगला वीडियो जल्दी ही आ रहा है। इसके लिए आप लोग अगर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियोस में नोटिफिकेशन तुरंत मिल सके। साथ ही वीडियो को लाइक करना न भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।